मेरे घर की चाय बहुत स्पेशल है जी हाँ जार्खन का मतन और धुसका इसके तो बात ही निराली है जैसे मुंबई का फैस्टन स्पेशल है वैसे ही कूलकाता की मठाईयां भी स्पेशल है जी हां कुछ बाते हैं जो दिल को छू जाती है और जो बाते दिल को छू जाती है न वो घटनाई भी बहुत स्पेशल होती है नमस्कार मैं हूँ आर्थि सिंग और हाजी रो लेकर स्पेशल रपॉर्ट सुषान सिंग राजपूत जरा सोचिए कि ऐसी क्या स्थिती रही होगी जब एक इनसान ऐसे कदम उठाने पर मजबूर होता है हर किसी को खास बना नहीं सकते लोग मजाक बना देते दूसरों के दर्द का हम दर्द हर किसी को बना नहीं सकते चारों तरफ पता नहीं कैसी होड है हर तरफ आगे बढ़ने का शूर तुम्हें करना होगा ये बताई जाती है तेरे अंदर के दर्द को चुपा जाए चिछोरे का विशे भी तो यही था कि जीवन अनमोल है सफलता या किसी भी तरह के दुख की तो डिप्रेशन की जो बात करते हैं क्लिनिकल डिप्रेशन और सैडनेस ये दो अलग बात होती है ये जो से सैडनेस में पूछ सकता है इंसान की क्यों क्यों दुखी है क्या हुआ था तो रिजन ऑब्यस रिजन बता चलता है यह यह कारण थे दुखिए इन डिप्रेशन में कोई obvious reason हो ना हो, डिप्रेशन में इनसान का रसायन कुछ ऐसा बदल चुका होता है कि उसके अंदर भीतर का उमंग उतकार अभी प्रेणना to continue to live जीने का उमंग रहता ही नहीं है, विलकुल नहीं रहता है कि वो इनसान और जीने के लिए अभी प्रेणना मोटिवेशन है राजपूत को शत्थान चरीव तो आप बेजिजग साइकाइटरिस के साथ मिल सकते हैं डिसकस कर सकते हैं अगर आपको कोई मेडिसिन या ट्रीट्मेंट की जरुए तो प्लीज आप लीजिए ना ये पहली घटना है ना ये अंतिम घटना होगी और आप जानते हैं एक दुर्भागिपून फैक्ट जमशेतपूर के साथ जुड़ा हुआ है कि आत्मध्या के मामलों में देश में टॉफ फाइफ सिटीज में आता है तो कहीं ना कहीं इस कैंपेइन के माध्यम से जो आज हम शुरू करने जा रहे हैं जिसमें सुमन ने एक पेंटिंग भी डेडिकेट की है सुशांत को और जो जारकंड के यूद से अपील करना चाहता हूं कि हमें किसी भी आम बिमारी को जिस तरह से हम शेर करते हैं अपनी मानसिक जो हमारी चुनौतिया है जो मेंटल इल्नेस है उसको भी शेर करने की ज़रूरत है क्या फाइदा इस चकाचौन्द का जब कोई परेशानी में इतना अकेला हो कि वो भुट जाए और कोई खलत कदम उठा लेगा ना कोई रोकने वाला ना कोई समझाने का कि जब मंजिल मिल जाती है तो फिर मंजिल बदल जाती है और यह सब कुछ मन के रास्ते ही होता है और मन ऐसी चीज़ है जो किसी भी प्रकार की हार बरदास्त नहीं करता चाहे वो भावनात्मत बात हो कोई नीजी बात हो या फिर प्रोफेशनल से जुड़ी बात तो इसी म को समझाना है और हमेशा ये कहना है कि all is well क्यामरा परसन अम्वर के साथ हमी अम्रीता यूज 11 सब शेक्पूर जमाना ओनलाइन पढ़ाई का है और इसे लेकर कई नए अप भी मार्केट में हैं लेकिन देवगर की श्वेता से हम आपको मलवाने जा रहे हैं जो अपनी बेटी के साथ मलकर बड़े ही रोचक अंदाज में बच्चों को पढ़ाने का एक नायाब तरीका ढूंड निकाला है उन्होंने स्कूल कॉलेज सारे बंध है ऐसे में पूरे देश में बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई का सहारली रहे हैं और जिब ऑनलाइन पढ़ाई की बात हो रही है तो अब बच्चों की सुविधा को देखते हुए कई तरह के यूजर फ्रेंली वीडियोज को शिक्षक बच्चों की सुविधा मुताबिक अपलोड कर रहे हैं देवगर की रहने वाले शिक्षिकाश शोयता शर्मा और उनकी बेटी मेखा ने भी अपने इनोवेटिव आइडिया को ऑनलाइन पढ़ाई का रूप देकर बच्चों के लिए पेश किया है अचानक से एक दिन हमें ये स्टेट से पता चला कि ऐसे वीडियोज की मांग हो रही है जो कि बच्चों के लिए स्टेट लेवल पे राजजे लेवल पे बच्चों को भेजा जाएगा डीजी साथ कारिक्रम की अंतरगत तो उस वक्त हम मैंने और अब मेरी बेटी में सोचा कि हम फ्रंट लाइन वोरियर्स के तरह घर के बाहर बहुत कंट्रिब्यूट करने ही पारें तो क्यों ना घर बैटे हम सिक्षा के प्रती जो हो सकता है वो हम प्रयास करें तो हमने सेल्फ लर्निंग के माध्यम से अनिमेशन जितने भी ऐसे ICT टूल्स होते हैं उसको हमने ट्राइट टेस्ट करते हुए कोशिश की कुछ अच्छी वीडियोज थेयार करने की मेगा दीदे की पार्शाला के नाम से इस चैनल ने बच्चों को काच्छून के माध्यम से अपनी भाशा में रोचक तड़ीके से पढ़ाया जा रहा है इन वीडियोज की लोग प्रियता को देखते हुए सरकारी इस्तर में भी इसकी मांग की कई है इन वीडियोज में मेगा ने अपने दिलकश आवाज में इंग्लिश और हिंदी के माध्यम से बड़े ही आसानी से अलग-अलग विशेयों को बहु भी समझाया है इधर सरकारी प्रतिनीधी भी मेगा के इस ब्रयास से काफी उत्साहित है बच्चे इस आपके माध्यम से अब ज़्यादा नौलज के साथ मस्ती के महौल में अपनी शिक्षा को आगे बढ़ा रहे है हम लोग अपना बुक का चेप्टर वाइज जो पाट होता है उसे हम लोग देखते हैं इसमें जिससे हम लोग को समझ में आता है अची तरह से और हम लोग इसे अपने कॉपी में question answer अच्छे तरीके से कर पाते हैं और समझ में आता है इसे कि बहुत काफी active है मैं प्रभावित भी हूँ कि अगर उस तरह का सिच्छक हमारे जीले में कम से कम सो अगर होते हैं तो हमारे सो विद्याले का दिकास हो सकता है मा बेटी की जोड़ी ने आज online पढ़ाई को एक नई दिशा दी है जिससे जोड़कर बच्चे रोचक अंदाज में अपने सब्जेक्ट्स को कवर भी कर रहे हैं और उसका भरपूर आनदली रहे है विस उब्यापी महामारी करोना ने कई लोगों को अपनों से जोड़ा कर दिया कई लोगों को सणक पिला दिया कई लोग आउसात के सिकार हो गए लेकिन उन में से भी कई लोग ऐसे भी हैं जो इस समय को बड़ा अच्छा इस्तमाल किया और इससे आफसर की तरह इस्तमाल किया है और नहीं में से ये एक माँ और बेटी की जोड़ी है जो कुछ इस पूरे दौरान जो उनको समय मिला उसमें जो कुछ भी बनाया है वो खासका सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए बड़े काम की हैं ये जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है कानपसन माँस के साथ मैं मनीस राजनी जिर्वन भात के लिए देवकर्स कलाकार हमेशा कुछ नया सोचता है नया खोजता है और नया करने की कोशिश करता है कोरोना काल में भी इस दौर को बड़ी ही खूबसूर्ती से सजाया गया सवारा गया मंदिर बंद हैं मस्जित बंद हैं गुरुद्वारे चट सभी बंद हैं भक्त और भगवान की दूरी बढ़ गई है लेकिन इस दौर को भी कलाकार ने कैसे खुबसूर्ती से पेश किया है, देखे हमारी ये खास रपाउट अपने कलाकिर्ती के माध्यम से प्रस्तूत किया है, घर के ही आंगन में इन्होंने मंदिर मर्चुद को लोगडाउन के परिवेश में प्रस्तूत किया है है ही ये अजीब सा वाक्या, जहांके सारी दुनिया परिशान है, बंद है, एक खौफ से खौफ जदा है, तो उसमें लगा मुझे कि जब अल्टिमेटली हम लोग जाते हैं भगवान के दरवाजे पे, किसी भी मुसीबत में एक विस्वास है मन में, लेकिन वो भी बंद है सा दिनेश ने अपने भाव से इस पूरे स्थिते को प्रस्थूत किया है, वो मानते हैं कि इंसान आशावादी इंसान रहता है, और उम्मीद की जाती है कि हम इस त्रासदी से जल्द निकलाएंगे दिनेश और मीना ने कला के शित्र में कई कामयाबी हांसिल की है, अपने पेंटिंग के माध्यम से उन्होंने प्रकृति को उसके वास्तविक रूप में प्रस्तूत करने की कोशिश की है, ऐसे में प्रकृति से खिलवार हमें इस से दूर ले जाता है और प्रकृति तो हमारे अनदाता है, जीवन दाता है, सब कुछ उन्हीं से है और हम उनकी पूजा भी करते हैं, इश्वर क्या है? इश्वर तो प्रकृति ही ही है लेकिन प्रकृति से इस तरह से लोग खिलवार करने लगें कि उसको कुछ सोच नहीं नहीं है, तब गंगा का पानी है, वह तब कहीं भी आप चले जाएए, हर जगव वही इस्तिती थी और तब उन्होंने करवट बदला और इसकदर करवट बदला है कि पुरी दुनिया ही उसमें आगे, क्योंकि हर जगव प्रकृति से खिलवार हो रहा था आने वाले दिन में मंदिर मस्जित खुल जाएंगे, भक्त अपने भगवान के दर्शन कर पाएंगे ऐसे में ज़रूरी है कि हम अपने गल्तियों से सीखे और आने वाले दिन में प्रकृति के और करीब जाकर इसे इसके वास्तविक रूप में छोड़ दें आस्था के केंदर मंदिर मस्जित चर्श कुर्दवारे तमाम पर ताले पड़ गए हैं इतिहास में कभी भी ऐसी स्थिती का वर्णर नहीं है शायद प्रकृति ने हमें वेक अप कॉल दिया है अगर हम सुधर गए तो फिर से ये दुनिया वैसे ही हरी भरी और हमारे रहने भी चरने लायक हो जाएगी और भी कुछ स्पेशल रपोर्ट्स है हमारे पास दिखाएंगे हम लेकिन रुकें के फलाल छोड़े से ब्रेक के लिए और अब कहानी आपके घर की हमारे घर की जिया कहानी शादी की शादी का मौसम तो है लेकिन इस बार कुरुना काल में कई तरह की पाबंदियों के साथ शादी हो रही है जी हाँ, लेकिन फिर भी शादी तो स्पेशल ही है, कैसे इस पाबंदी भरे माहौल में साधिया संपन हो रही है, देखें हमारी ये स्पेशल रिपॉर्ट अब ना बैंड बाजा होगा और ना ही बाराती होगे, शादी तो होगी लेकिन अंदाज नया होगा जी हाँ, मौसम शादी का है, ऐसे में जो शादिया हो रही है, उनका रही होगी बिल्कुल अलगी नज़र आ रहा है दूलहे दूलहन के परिधान में नए ऐसेसरी चुड़के हैं, और जिन शादियों में महलाई एक दूसरे की खुबसूर्ती और स्टाइल को लेकर दूलनाख्या करती थी, वो अब नज़र नहीं आने वाला जी हाँ, The Great Indian Marriage का अब रूप बिल्कुल बदल गया है क्या है इस नए शादी के कार्ड में आप ही देखे शादी में आएंगे 50 महमान सभी महमानों के चेहरों पर लगे होंगे मास्क दूर से ही मिलने मिलाने का संसकार करना होगा बाराती और सराती पहचान के मताबिक पहनेंगे मास्क वर्वधू के लिए विशेश डिजाइनर मास्क होंगे नए और क्रियेटिव तरीकों से वर्माला के रस्म दूर रहकर रिश्चदार देंगे आशिरवाद अब शादी में संसकार के साथ तकनीक का भी प्रयोग शादी में अब नहीं होगा बैंड बाजा पारा ये हैं जमशितपुर की दिपिका और राजीव शादी करक बिलकुल अलग मास्क पहने हुए बाराती एक अलग अन्दाज में और ये क्या मंडप में दूले दूलहन ने एक दूसरे को मास्क पहनाया और उसके बाद दूर से ही वर्माला की रस्म करने की कोशिश की लेकिन ये क्या जरा सी गरवड हो गई फिर सोचा चलो वर्माला ही डाल देते हैं कभी सोचा तो नहीं था बर आज जब करने को मौका मिला तो अच्छी अच्छा लगा मनाया कुछ नया मिला उस लोगों को इससे कुछ नहीं सीख दे पाएंगे हम कि हम लोग किस तरह के से लोग को सोचल मेंटेंस मेंटेन करने चाहिए और मास पहनना चाहिए सानिटाइजर यूज करने चाहिए कोरोना की कारण है मास पहन की खड़े है पर हमें यह पता चलता है जैसा सिच्वेशन है वैसे हमें हैंडल करना चाहिए कोरोना की कारण हम अपनी शादी ऐसे कर रहे है पर कोई बात नहीं यह एक नई रसम हो गई है कभी सूचा तो नहीं था बट इसका भी हम लोग ने इंजॉइमेंट लिया है जमशितपूर की तरह ही दिल्ली में हो रही यह शादी भी काफी चर्चा में रही दुल्हा दुल्हन तो जार्खन के हैं ऐसे में ज्यादतर रिश्टदार शादी से दूर ही रहे शादी में गिने चुने लोग ही आए और बाकी मेहमानों ने इस शादी को वर्च्वियल प्लाटफॉर्म पर अपनी घर से देखा देश भर में कई शादियां रद हो चुकी हैं लेकिन जो शादिया हो रही है उनमें पाबंदिया साफ नजर आ रही है इसको जेतना दिन भी परिशानी है इसको हम लोग को देखते हुए सबसे पहले जो लोग इस संकर्ट से परिशान हो रहे हैं उनको देखना है साधगी किसे अभी हम लोग को काम करना है साधी हो कोई भी फिजिल खर्च से भच के अभी कम से कम हम लोग को हालतू खर्च करना च ऐसे में आने वाले दिन में शादियों का ये नया रूप कईयों को हसाएगा भी और कईयों को परिशान भी करेगा न्यूस एलेबन भारत के लिए दिल्ली सरेशिकेश और जमशितपुर से प्रभात की रिपोर्ट एक बंगला बने न्यारा भले ये गाने के बोल हूँ लेकिन एक सुन्दर घर का सपना हर किसी का होता है और ये सपना अगर किसी जुगी जूपडी वाले का पूरा हो तो फिर क्या कहना जी हाँ ऐसे ही कुछ सपने को पूरा करती ये रपोर्ट हम दिखा रहे हैं आप भी देखिए कि कैसे सपना पूरा जब हो किसी का तो कैसे हुशी होती है ये तेरा घर ये मेरा घर ये घर कितना हसीन है जी हाँ हर किसी का सपना होता है अपना एक घर कुछ साल पहले की बात है राजी के बीच ओ बीच रहने वाले तीन चार बस्ती के लोगों को यहां बन रहे बिर्सा मुंडा पार्क के लिए यहां से हटा दिया क्या था आज चार साल बाद ये अपना घर या फिर यूं कहें अपने सपनों के घर में आ गए है कभी जुग्गी जोपड़ी में रहने वाले ये लोग आज लंबे इंतवसार के बाद ही सही अपने घर में आ गए है अपना एक आश्याना हो ये हर कोई चाता है लेकिन बेघरों को अगर आश्याना मिल जाए तो ये एक सपना से कम नहीं है यहां हम बात कर रहे हैं राची के इस जेल रोड स्थित प्रधान मंतरी आवास योजना के तहद बने इस फ्लैट का जो 180 फ्लैट यहां पर बने है और यहां पर जो है ग्रीपरवेश हो गया है और यहां पर वो बेघर रहेंगे जिनके पास घर नहीं था जो ऐसे बस्ती में रहते थे जहां रहना जो है वो काफी मुश्किल था बरसात के समय में काफी परिशानी होती थी और अब उनका ये सपना साकार हो गया है आप देख सकते हैं ये फ्लैट बन कर तयार है और यहाँ पर 55 लोग का फ्लैट में ग्रीप्रवेश कर चुके हैं कहीं न कहीं जो एक खुशी का जो पल है वो इन बस्ती वालों में देखने को मिल रहा है देखिए यहाँ पर कुछ लोग आ चुके हैं हम उनके फ्लैट की घंटी जो है बजाते हैं और आप देख सकते हैं ये फ्लैट है और यहाँ पर एक महिला जो है वो शिफ्ट भी कर गई है ये तवाम जो अब देख सकते हैं किस तरीके से फ्लैट में हैं है समाना गैज किस तरीके से एक्जूस्ट फैन लगा गए हैं टमाम जो है यहाँ पर एक डिलक्स उट्ण ने जुझ है वो शुविधा इस फ्लैट में दी गई है लाइट इसक्री भाध करें पंखे की बाध धुर ज़ा सुन चाहे बहुत मुसीबत का समना करना पड़ा, पर हमारे मोदीजी है, जो हम लोगे इतना अच्छा मकान दिये, हम लोग बहुत कोस है, सबसे बड़ी बातों है, हम लोगे कभी सोच भी नहीं सकते थे कि हम लोगे ऐसा मकान में रहना पड़े है। अच्छा मकान दिये, हम लोगे इतना पड़े हैं, जो बस्ती से लोग आये हैं, वो अब एक सोसाइटी में शिफ्ट कर जाएंगे, और बिल्कुल जो ये नजारा होगा, ये बिल्कुल ही एक खुशी का पल होगा, जब ये लोग धीरे-धीरे अपने फ्लाइट में शिफ्ट हो जाएंगे, और जो बस्ती है, जिस बस्ती से लोग आ रहे हैं, एक सोसाइटी में डिफ्लप करेंगे, अपने सव्वग उमेश के साथ, अंकुर सिना, नीव्ज इलेवन भारत राची स्पेशल रिपोर्ट में आज इतना ही, अगली बार फिर मुलाकात होगी कुछ स्पेशल कहानियों के साथ, आज दीजे इजासत, नमस्कार करेंगे, अगली बारत राची